आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है एक नए वीडियो में। प्यारे बच्चों, मैं आप सभी से अनुरोध करता हूं, एग्जाम हॉल में प्रवेश करने से पहले आप इस वीडियो को अवश्य देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में जितने भी सवाल बताए गए हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और यहीं से सारे सवाल आपके एग्जाम हॉल में पूछे जाएंगे, इससे बाहर एक भी सवाल नहीं रहने वाले हैं। ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है दोस्तों। और साथ ही साथ आपको किसी भी ऑनर्स पेपर या सब्सिडरी पेपर का नोट्स या सजेशन चाहिए तो कॉमेंट बॉक्स में उसका नाम लिख कर दो। इस चैनल के माध्यम से आपको बिल्कुल निःशुल्क दिए जाते, जिसके एक भी रुपये नहीं लिए जाते, बदले में एक सब्सक्राइब लिया जाता है। और प्यारे बच्चों, आप लोगों को ज्ञात होना चाहिए, एग्जाम प्रारंभ होने से एक महीना पहले मैं सभी ऑनर्स पेपर व सब्सिडरी पेपर का जो है आप लोगों को सजेशन देने का काम करता हूं, ठीक है। और मेरे द्वारा जो सजेशन दिए जाते हैं वही सजेशन से सारे सवाल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर कमेंटों की संख्या देख सकते हो, कुछ बच्चों का कमेंट भी आ चुका है और ये कमेंटों की संख्या की बात करें तो हज़ारों में है, ठीक है। तो सभी बच्चों का कमेंट मैं यहाँ पर शो नहीं कर सकता, कुछ बच्चों का ही शो कर सकता हूँ। और इस कमेंट में आप सभी साफ-साफ पढ़ सकते हो, इसमें साफ-साफ लिखा गया है सजेशन की अहमियत क्या है, ठीक है। मेरे द्वारा जो आप सभी को सजेशन दिया जाता है उसकी अहमियत क्या है, उसकी अहमियत को मैं अपने लफ्ज़ों से बयान नहीं कर सकता, क्योंकि मैं पिछले पाँच वर्षों से इसके ऊपर काम कर रहा हूं और इसकी खूबसूरती, उसकी अहमियत अब देखने को मिल रहा है प्यारे बच्चों। तो उम्मीद करता हूं आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिए होंगे, आपने कॉमेंट भी देखा। आइए प्रारंभ करते हैं। BA part two, BA second year या बीए द्वितीय वर्ष भी आप सभी बोल सकते हो। यदि आपने बीए द्वितीय वर्ष में ज्योग्राफी बोले तो भूगोल जैसे सब्जेक्टों को रखा है तो आज का वीडियो आप सभी बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा बहुत यानी कि बेहतरीन बोले तो वरदान साबित होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम लोग geography honours paper 3, geography honours paper 4 के सारे सवालात देखेंगे। वही सवाल देखेंगे जो आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जाए दोस्तों, हंड्रेड परसेंट पूछा जाए, इससे बाहर एक भी सवाल आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है, इसमें कोई शक नहीं है। यदि आपको इन बातों पर विश्वास नहीं हो रहा तो सभी बच्चों के पास क्वेश्चन बैंक होगा, क्वेश्चन बैंक पलटाइए और इन प्रश्नों की अहमियत आपको क्वेश्चन बैंक देखने के बाद ही पता चलेगा, ठीक है। ये सारे प्रश्न एक बार नहीं, दो बार नहीं, पिछले दस वर्षों से आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। आपके मन में एक सवाल आता होगा कि दस वर्षों से लगातार क्यों पूछे जा रहे हैं? इसलिए पूछे जा रहे हैं क्योंकि ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इससे बेहतरीन प्रश्न ज्योग्राफी जैसे सब्जेक्ट में बन ही नहीं सकता, इसलिए एग्जामिनर इसे बार बार रिपीट करके आपके एग्जाम में देते आ रहे हैं और इस बार भी पूछे जाएंगे, कोई कोई शक नहीं है। और आपके पूरे वर्ष की तैयारी को मात्र इस दस मिनट के वीडियो में कवर किया जा रहा है, तो आप लोगों के पास एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इस अपॉर्चुनिटी को यूं ही जाने नहीं देना है प्यारे मित्रों। और इन सभी प्रश्नों को जो है ज्योग्राफी, इन सभी प्रश्नों के उत्तर को जो है ज्योग्राफी के प्रोफेसर यानी कि भूगोल के प्रोफेसर के द्वारा काफ़ी आसान व सरल शब्दों में तैयार किया गया है। यदि इन प्रश्नों का उत्तर यदि आप एक नज़र से देख लेते हो तो आप मन की गति से आपको याद हो जाएगा और पूरे लाइफ टाइम तक इन प्रश्नों का उत्तर आप नहीं भूल सकते हो। तो समझ सकते हो आप लोगों के पास एक कितना बड़ा मौका है प्यारे बच्चों। इन प्रश्नों का उत्तर काफ़ी आसान शब्दों में है। मेरे द्वारा जो आप सभी को उत्तर प्रोवाइड करवाया जाएगा। सेम टू सेम यदि आप एग्जाम हॉल में लिख लेते हो, लिख देते हो तो आपके एग्जाम यानी कि कॉपी जांचने वाले भी इंप्रेस हो जाते हैं और आपको वो ज्योग्राफी जैसे सब्जेक्ट में फुल में फुल मार्क्स प्रदान करते हैं, क्योंकि उन्हें भी आसान शब्दों में ही उत्तर चाहिए होते हैं। तो पहला प्रश्न जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये प्रश्न एक बार नहीं, दो बार नहीं, पिछले दस वर्षों से आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। प्यारे दोस्तों, पहले आप इन प्रश्नों को अपने कॉपी में लिख लो, आप इन सभी प्रश्नों को अपने कॉपी में लिख लो, फिर मैं इन प्रश्नों का थोड़ा हिंट्स बताऊंगा, फिर इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कैसे आप कुल मिलाकर इन सभी प्रश्नों का उत्तर एक सेकंड में डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। हिंट्स बताने के बाद जब आप उत्तर को पढ़ोगे तो आपको एक रिवीजन क्लास लगेगा, ठीक है। आपको लगेगा कि हाँ, मैंने इन प्रश्नों का उत्तर पहले भी जानने का प्रयास किया था और आपको सेकंडों में इन सभी प्रश्नों का उत्तर याद हो जाएगा। तो पहला प्रश्न आप अपने कॉपी में लिखिए, दक्षिण पश्चिम मानसून की यांत्रिकता का विश्लेषण कीजिए। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों, हम लोग जानेंगे दक्षिण पश्चिम मानसून है क्या। सबसे पहले हम लोग जानेंगे दक्षिण पश्चिम मानसून है क्या, क्योंकि आप लोगों के मन में कहीं ना कहीं उत्सुकता है और ये प्रश्न जो है बीपीएससी और यूपीएससी में भी पूछे जा चुके हैं। दक्षिण पश्चिम मानसून है क्या, इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं, ठीक। मानसून या पवास मूलतः हिंद महासागर एवं अरब सागर की ओर से भारत के दक्षिण पश्चिम तट पर आने वाली हवाओं को कहते हैं, जो भारत, भारत के पड़ोसी राष्ट्र जो है पाकिस्तान, बांग्लादेश आदि में भारी वर्षा कराती है। ये ऐसी मौसमी पवन होती है जो दक्षिण एशिया क्षेत्र में जून से लेकर यानी एक जून से लेकर पंद्रह सितंबर तक पर्याय चार माह तक सक्रिय रहती है और भारी वर्षा भी कराती है। तो इसके बारे में और भी विस्तार से जानेंगे। उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने इन प्रश्नों को लिखा, फिर मैं बताऊंगा कैसे एक सेकंड में इसका उत्तर डाउनलोड कर पाओगे। दूसरा प्रश्न जो आप देख रहे हो, पिछले आठ वर्षों से लगातार पूछे जा रहे हैं, भारत में प्राकृतिक वनस्पति के प्रकारों का वर्णन करें। भारत में जो प्राकृतिक वनस्पति हैं उनके कौन कौन से प्रकार हैं, इसके बारे में आपको वर्णन करने के लिए कहा जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है और एग्जामिनर के लिए फेवरेट प्रश्न है, इसलिए आपके एग्जाम में बार बार दिए जा रहे हैं, इस बार भी दिए जाएंगे। तो आइए थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं हम लोग। तो प्यारे दोस्तों, भारत में पाए जाने वाली मुख्य रूप से पांच प्राकृतिक वनस्पतियां हैं, ठीक है। पांच प्रमुख प्राकृतिक वनस्पतियां हैं, ठीक है। पहला आपका जहाँ यहाँ उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, दूसरा आपका उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, तीसरा आपका उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन, चौथा आपका पर्वतीय वन, पांचवा आपका मैंग्रोव वन। तो यदि आप कहते हो तो मैं इस यहाँ पर उष्णकटि कटिबंधीय सदाबहार वन के बारे में कुछ बोलना चाहूँगा। काफ़ी बेहतरीन वन है और इस वन, वन की खूबसूरती काफ़ी ज़्यादा आ रही है और इनमें जो वृक्ष होते हैं यानी सदाबहार वन में जो वृक्षें होते हैं वो काफ़ी कठोर होती हैं, ठीक है। और इन वनों में प्रमुख वृक्ष कौन-कौन है, यानी कि सद, आपको मैं बता दूं, यहाँ पर याद दिला दूं, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन में प्रमुख वृक्ष कौन-कौन है। महोगनी का नाम सुना होगा आपने, अबुनस, बांस, बेत, जारूल, एबोनी, नारियल, तार, ये सारे प्रमुख वृक्ष हैं, ठीक है। इसके बाद प्यारे दोस्तों हम बात कर ले यहाँ पर दूसरे, दूसरा प्राकृतिक वनस्पति के बारे में, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन।
इन्हें पतझड़ या पर्णपाती वन भी कहा जाता है। ये मुख्य रूप से मानसूनी वन है। कुल मिलाकर 100 से 200 सेंटीमीटर वर्षा वाले क्षेत्रों में मिलते हैं, ठीक है। इसके बाद हम लोग जानते हैं यहाँ पर तीसरा है आपका यहाँ पर उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। चौथा है प्यारे दोस्तों, इसके तीसरा के बारे में यहाँ थोड़ा हम लोग जान लेते हैं। ये वनस्पतियाँ 70 से लेकर 100 सेंटीमीटर वर्ष क्षेत्र में मिलती है। इन वनों में ऊंचे पेड़ों का अभाव मिलता है। इसके बाद चौथा कटीले वन झाड़ियाँ, ये वन उन भागों में मिलते हैं जहाँ सत, जहाँ वर्षा 70 सेंटीमीटर से कम होती है, ठीक है। जैसे कि राजस्थान की बात कर ले, राजस्थान में 70 सेंटीमीटर से कम बारिश होती है, जहाँ पर आपको कटीले वन व झाड़ियाँ देखने को मिलेगी। इसके बाद पांचवा है आपका पर्वतीय वन। पर्वतों पर पाए जाने वाले उन वर्षा, उन वर्षा का अनुसरण न करके ढाल का अनुसरण करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में तेज गिरावट आती है, ठीक है। जैसे जैसे आप ऊंचे आकाश की ओर बढ़ते जाओगे तापमान में गिरावट आती जाएंगी। ऊंचाई के साथ तापमान में तेज गिरावट के कारण सीमित क्षेत्र में ही जलवायु में परिवर्तन दिखाई पड़ता है। तो प्यारे दोस्तों, इसके बारे में और भी हम लोग विस्तार से जानेंगे। भारत में प्रकृति वनस्पति के कुल मिला के 5 प्रकार हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीसरा आपका दक्षिण भारत में सिंचाई के साधनों का वर्णन करें, यानी कि साउथ इंडियन में सिंचाई के कौन-कौन से साधन हैं, खेत पटाने के कौन-कौन साधन हैं, इनके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बात कर ले यहाँ पर दक्षिण भारत में सिंचाई के विभिन्न साधन हैं, ठीक है। तालाब हैं, नहर हैं, कूप हैं तथा नलकूप इत्यादि हैं। परंतु प्रायद्वीप भारत में सिंचाई का सर्वप्रमुख, सर्वप्रमुख साधन क्या है? तालाब ही है। जैसे हम प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो वहाँ पर सिंचने, सिंचाई का सर्वप्रमुख साधन क्या है? तालाब ही है। परंतु दक्षिण भारत में सिंचाई का विभिन्न साधन, साधन है, तालाब है, नहर है, कूप तथा नलकूप। इसके बारे में और भी विस्तार से जानेंगे हम लोग। चौथा प्रश्न आपका, भारत में कपास के वितरण एवं उत्पादन का वर्णन कीजिए। भारत में जो कपास का वितरण है, उसके उत्पादन है, उसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। इन सभी प्रश्नों का उत्तर कुल मिलाकर एक सेकंड में मैं बताऊंगा कैसे डाउनलोड कर पाओगे, और काफ़ी आसान व सरल शब्दों में उत्तर तैयार किए गए हैं ज्योग्राफी के प्रोफेसर के द्वारा, ठीक है। तो चौथा प्रश्न भी आप अपने कॉपी में लिख लोगे। मैं आप लोगों से अनुरोध करता हूं भारत में कपास के वितरण एवं उत्पादन का वर्णन कीजिए, ठीक है। जैसे हम वर्तमान सपा-, समय की बात कर लें, वर्तमान समय की बात कर ले, वर्तमान समय में कुल कपास का उत्पादन लगभग 90% पंजाब, जैसे कि भारत में कुल मिला के मान के चलो 100% कपास का उत्पादन होता है, उसमें 90% उत्पादन करने वाला राज्य कौन-कौन है? पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, हरियाणा, राजस्थान, आंध्र प्रदेश, ठीक है। ये सब 90 प्रति-, प्रतिशत कपास उत्पादन करने वाले राज्य हैं। गुजरात क्षेत्रफल की दृष्टि से एवं उत्पादन की दृष्टि से गुजरात का स्थान भारतवर्ष में द्वितीय है। संपूर्ण देश में कुल उत्पाद-, उत्पादन का लगभग चौदह प्रतिशत भाग, चौदह प-, चौदह प्रतिशत कपास इसी राज्य से प्राप्त होते हैं, यानी कि गुजरात से प्राप्त होते हैं।
तो आप लोगों ने इसके बारे में थोड़ा जाना और इसके बारे में और भी डिटेल से जानोगे। भारत में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो देखिए, गुजरात कपास का सबसे बड़ा उत्पादक है। कपास सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसलों में से एक है और कुल वैश्विक रेशा उत्पादन का लगभग 25% है। तमिलनाडु और ओडिशा राज्यों में भी कपास की उगाई की जाती है, परंतु कुछ दिन पहले उत्तर प्रदेश का नाम एक नंबर में आ रहा था, परंतु अभी गुजरात का नाम देखने को मिल रहा है। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखिए, भारत में चीनी उद्योग का वर्णन करें। भारत में जो चीनी उद्योग हो रहा है इसका वर्णन करें। तो बहुत सारे चीनी मिल जो है बंद किया जा चुका है भारत में, इसके ऊपर सरकार की कोई प्रतिक्रिया नहीं जाहिर की जा रही है। सिर्फ ये प्रतिक्रिया इलेक्शन के समय में ही जाहिर की जाती है, परंतु जितने भी चीनी मिल अभी बंद हुए हैं उसको फिर से चालू किया जाए ताकि भारत में बहुत सारे युवाओं को रोजगार मिल सके। तो इसके बारे में थोड़ा हम लोग जानते हैं। चीनी उद्योग ग्रामीण भारत में स्थित कृषि पर आधारित सबसे बड़ा उद्योग है। चीनी उद्योग जो है भारत के ग्रामीण किसान पर सबसे ज़्यादा असर देखने को मिलता है। लगभग 5 करोड़ गन्ना किसान उनके आश्रित तथा काफ़ी अधिक संख्या में खेतिहर मजदूर गन्ने की खेती, कटाई एवं संबंधित गतिविधियों में लगे हैं, जो कि ग्रामीण जनसंख्या कुल मिला के 7.5% हैं। इसके बारे में और भी हम लोग जानेंगे। भारत में चीनी उद्योग की शुरुआत कब हुई? तो प्यारे दोस्तों, भारत में चीनी उद्योग यानी कि वितरण, भारत संसार में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। आधुनिक आधार पर चीनी उद्योग का विकास 1930 में प्रारंभ हुआ, जब सारण बिहार जिले के मढ़ौरा में एक चीनी मिल की स्थापना की गई थी। 2008 के सर्वे के अनुसार भारत में चीनी मिलों की संख्या 615 थी, जिसे, जिसमें सिर्फ महाराष्ट्र में 134 मिल हैं, परंतु बिहार में अधिकांश चीनी मिल बंद हो चुके हैं और भी कई रा-, सारे राज्य में भी चीनी मिल बंद हो चुके हैं। इसके ऊपर सरकार की नज़रिया नहीं स्पष्ट हो रही है, ठीक है। और भी इसके बारे में जानेंगे हम लोग। चीनी उद्योग का प्रमुख समस्याएं क्या हैं? तो भारत में चीनी उद्योग से संबंधित समस्याएं क्या हैं? अधिकांश चीनी मिल की पेराई क्षमता सीमित है, पुरानी मशीनरी, वसूली की न्यून दर, उत्पादन की उच्च लागत आदि लाभ को कम कर देते हैं। बिना किसी नियंत्रण के गुड़ खंड खंडघासी उद्योग द्वारा गन्ना के एक तिहाई भाग का उपयोग किया जाता है, जो चीनी मिलों में गन्नों की कमी के कारण बन, बनता है। तो गन्नों की कमी के कारण जो है हो सकता है बहुत सारे चीनी मिल बंद हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर छठा आपका, भारत में औद्योगिक विकास के इतिहास का अनुरेखण कीजिए। ये प्रश्न भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, परंतु पिछले दो बार से पूछे जा रहे हैं, तो लिख लो। क्वेश्चन नंबर सातवां जो है पिछले छः वर्षों से लगातार पूछे जा रहे हैं, भारत में जनसंख्या वृद्धि का विवरण कीजिए दीजिए। भारत में जो जनसंख्या वृद्धि हो रही है इसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है, इसका आपसे विवरण कहने के लिए कहा जा रहा है। तो प्यारे दोस्तों, ये प्रश्न आप अपने कॉपी में लिखोगे, थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं हम लोग। एक लेसेंट महोदय हैं, उनका कहना है कि वर्ष 2048 में भारत की जनसंख्या विश्व की सर्व सबसे अधिक होने का अनुमान लगाया गया है, यानी कि चीन को भी जनसंख्या की दृष्टि में भारत पीछे छोड़ने वाला है 2048 में। जो वर्ष 2017 की बात करें तो 2017 में 1.38 बिलियन जनसंख्या से बढ़कर लगभग 1.6 बिलियन हो जाएगी।
वर्ष 2100 यानी कि दो, यानी कि अभी 2000 चल रहा है ना, तो 2100 में भारत की जनसंख्या कुल मिलाकर एक पॉइंट जीरो नौ बिलियन अनुमानित मानी गई है। अध्ययन के अनुसार वर्ष 2100 में भारत का विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश होगा। तो प्यारे दोस्तों, जनसंख्या कहीं ना कहीं अपने आप में काफ़ी ज़्यादा कंपटीशन में है और सबको पीछे छोड़ता जा रहा है। और भारत में जनसंख्या का मुख्य कारण क्या है? तो अंतः मृत्यु दर नीचे हुई है तो जनसंख्या दर ऊंची हुई है। यदि कि कहा जाए तो यदि व्यक्ति की मृत्यु कम होती है तो जनसंख्या दर ऑटोमेटिक ऊपर चले जाएगी। मृत्यु दर में निरंतर कमी से भारत में वृद्धों का अनुपात अधिक होगा, जनसंख्या पर अधिक भार बढ़ेगा। जन्म तथा दर तथा मृत्यु के दर के अंतर को प्राकृतिक वृद्धि पर दर कहा जाता है। मृत्यु दर में कमी के फलस्वरूप जनसंख्या में वृद्धि हो जाती है। जनसंख्या वृद्धि से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में आप बता सकते हो। जनसंख्या वृद्धि से किसी भी क्षेत्र में लोगों की संख्या बढ़ने को कहा जाता है। पूरे दुनिया में मनुष्य की जनसंख्या हर साल लगभग साढ़े आठ करोड़ या आ, कम से कम साढ़े आठ करोड़ दर से बढ़ती जा रही है। वर्ष 1800 को पूर्व यानी 1800 पूर्व विश्व की जनसंख्या लगभग एक अरब थी, जो कि 2017 में बढ़कर कुल मिलाकर सात पॉइंट छः अरब हो गई है। तो समझ सकते हो कितना बढ़ा है पिछले 200 वर्षों से। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर आठवां है, भारत में सघन ग्रामीण बस्ती की विशेषताओं एवं कारकों का विवरण वितरण पर प्रकाश डालिए। इसके बारे में विस्तार से बताएंगे, काफ़ी बड़ा क्वेश्चन है। बिहार की संरचना का वर्णन कीजिए। ये प्रश्न आपके बीपीएससी में भी पूछे जाएंगे, मेंस में, इसके बाद आपके सेकेंड ईयर में तो पूछे ही जा रहे हैं। तो बिहार की संरचना का वर्णन कीजिए, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है ये। उम्मीद करता हूँ आप लोग अपने कॉपी में लिखते जा रहे होंगे। जनसंख्या की दृष्टि से हम बिहार की बात करें तो भारत का तीसरा सबसे बड़ा राज्य है बिहार। बिहार का भौगोलिक विस्तार 24 डिग्री इक्कीस मिनट दस सेकंड से लेकर यहाँ पर 27 डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह सेकंड उत्तरी अक्षांश के बीच, ठीक है। ये दक्षांश आपको अक्षांश ये सब समझ में नहीं आएगा जब तक आप उत्तर नहीं पढ़ोगे, परंतु इसके बारे में जान लेते हैं। उत्तर से दक्षिणी बिहार की लंबाई कुल मिला के 345 किलोमीटर है। पूरब से पश्चिम चौड़ाई कुल मिला के चार सौ तिरासी किलोमीटर है, यानी कि बिहार की लंबाई चौड़ाई। तो प्यारे दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, इसको मैंने आप लोगों के लिए काफ़ी बेहतरीन ढंग से बनाया है इसका उत्तर। क्वेश्चन नंबर दस में आपका बिहार के उद्योगों का वर्णन कीजिए। बिहार के प्रमुख उद्योग एवं उत्पादक क्षेत्र, major industries and producing areas of Bihar. तो मिल्क इंडस्ट्री, शुगर इंडस्ट्री, इसके बाद जूट इंडस्ट्री, टी इंडस्ट्री, चमड़ा यानी कि लेदर इंडस्ट्री, तंबाकू इंडस्ट्री, वस्त्र उद्योग, ये सारे बिहार के प्रमुख उद्योग में से एक है। और इसके बारे में यदि और भी आप विस्तृत रूप से जान, जानना चाहते हो तो प्यारे दोस्तों हम यहाँ पर बात कर ले।
ये सारे उद्योग काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। इसके बाद हम लोग ज्योग्राफी ऑनर्स पेपर 4 की ओर चलते हैं। ये सारे प्रश्न उम्मीद करता हूँ आपने लिख लिया होगा। इसका उत्तर मैं डाउनलोड करने के लिए बताऊंगा। कुल मिलाकर एक सेकंड में आप इन सभी प्रश्नों का उत्तर डाउनलोड कर पाओगे, परंतु मैं चाहता हूँ कि सबसे पहले आप इन प्रश्नों को लिखो, इसके बाद मैं बताऊँगा कैसे आप इन सभी प्रश्नों का उत्तर डाउनलोड कर पाओगे। Geography ऑनर्स पेपर 4 के कम सवाल हैं, बहुत ही कम सवाल हैं, ज़्यादा सवाल नहीं है। उम्मीद करता हूँ आप सभी लिखते चलोगे। पहला प्रश्न आपका ज्योग्राफी ऑनर्स पेपर 4 का, विश्व में व्यापारिक अन्य कृषि की प्रमुख विशेषताओं का प्रस्तुत, प्रस्तुत कीजिए। यानी कि ज्योग्राफी ऑनर्स पेपर 4 में हम लोग वर्ल्ड यानी वर्ल्ड यानी कि विश्व का ज्योग्राफी भूगोल पढ़ेंगे। और हम लोगों ने पेपर 3 में जाना था इंडियन ज्योग्राफी, पेपर 4 में वर्ल्ड ज्योग्राफी के बारे में जानने का काम करेंगे। विश्व में व्यापारिक अन्य कृषि की प्रमुख विशेषताओं का प्रस्तुत कीजिए। इसका क्वेश्चन नंबर दूसरा है, व्यापारिक दुग्धोत्पादन कृषि की मुख्य विशेषताओं का विश्लेषण कीजिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा, विश्व में सूती वस्त्रोद्योग के स्थानीयकरण एवं कारकों का एवं वितरण विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर चौथा है आपका उद्योगों की अवस्थिति के कारकों के परीक्षण कीजिए। क्वेश्चन नंबर पांचवा आपका विश्व में चाय के वितरण एवं उत्पादन की विवेचना कीजिए। क्वेश्चन नंबर छठा आपका उत्तरी अटलांटिक मार्ग के व्यापारिक महत्व का परीक्षण कीजिए। ये सारे प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इससे महत्वपूर्ण प्रश्न हो ही नहीं सकता, ठीक है। अब प्यारे दोस्तों मैं बात करता हूँ यहाँ पर, यदि आपने ये सारे प्रश्न को नहीं लिखा है तो कोई बात नहीं, आप स्क्रीनशॉट ले ही सकते हो। यदि स्क्रीनशॉट भी नहीं ले सकते तो, तो कोई बात नहीं, पीडीएफ में इन सभी प्रश्नों के साथ साथ उत्तर भी आपको देखने को मिलेंगे। तो अब बात करते हैं यहाँ पर इन सभी प्रश्नों का उत्तर कैसे प्राप्त कर पाओगे। तो इन सभी प्रश्नों का उत्तर प्राप्त करने के लिए आपके पास तीन तरीका है। पहला तरीका क्या है, यदि आप टेलीग्राम यूज करते हो टेलीग्राम ज्वाइन करके इन सभी प्रश्नों का उत्तर डाउनलोड कर लोगे। दूसरा तरीका यह है, यदि आप टेलीग्राम यूज़ नहीं करते, ओनली फॉर व्हाट्सअप यूज़ करते हो, तो डिस्क्रिप्शन में whatsapp group का लिंक दिया गया है, आपको whatsapp group ज्वाइन कर लेना है। ज्वाइन करते ही आपको एडमिन को, यानी whatsapp group का जो एडमिन होगा उसे पर्सनली मैसेज करना है। आपको बोलना है कि मुझे BA second year geography, geography honours paper 3 और 4 के सारे प्रश्नों के उत्तर चाहिए। आप मैसेज करोगे और मैसेज करने के तुरंत एक मिनट बाद आप सभी को सभी प्रश्नों का उत्तर मिल जाएगा। और तीसरा सबसे महत्वपूर्ण है, यदि आप पीडीएफ पढ़ना नहीं चाहते या आपको पढ़ने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो सुनने में तो इंटरेस्ट है ना, तो आप सुन सकते हो। इन सभी प्रश्नों का उत्तर जो है ज्योग्राफी के प्रोफेसर के द्वारा तैयार किया गया। और इस वीडियो के बाद ज्योग्राफी के प्रोफेसरों के द्वारा जो है एक वीडियो तैयार किया गया जो कि अपलोड किया जाएगा। उसमें सभी प्रश्नों का उत्तर काफ़ी स्टेप बाय स्टेप तोड़ तोड़ के बताया गया और इन सभी प्रश्नों का उत्तर भी काफ़ी तोड़ तोड़ के एक एक पॉइंट को एक्सप्लेन करके बताया गया है। आप यदि इन प्रश्नों का उत्तर सुन लेते हो तो सुनने से ही आपको याद हो जाता है, ना आपको पीडीएफ डाउनलोड करने की आवश्यकता है, ना ही इधर उधर भटकने की आवश्यकता है। बस आपको सुनने मात्र से ही इन सभी प्रश्नों का उत्तर याद हो जाता है। तो सब समझ सकते हो कितने आसान शब्दों में इसका उत्तर तैयार किया गया है। तो प्यारे दोस्तों, तीसरा तरीका मुझे भी बेस्ट लगता है, तीसरा तरीका ही अपनाओ, क्योंकि यहाँ पर आपको मौखिक रूप से सारा कुछ रटाने का काम किया जाएगा क्लास में ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद करता हूँ चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लोगे आप सभी। Thanks for watching, bye bye, take care, जय हिंद दोस्तों।